जरासी जिन्दगी जरासी जिन्दगी चलो अच्छा हुआ पाकिस्तान जाने का एक बहाना तो मिला वरना ये तो हमें कहीं लेकर जाते ही नहीं मैं आपके घर जरूर आऊंगी जी जरूर वसे आप ठेरी कहा है भाई जान हमारे रिष्टदारों किया कोई कमी है क्या कमी कैसे होगी दिली और पाकिस्तान में फर्क है कितना है सिर्फ सरहत का विल्कुल सही का आपने अगर आप चाहें तो यहां ठेर सकती है जी मैं भी वही सोच रही थी लेकिन मैं जिस काम से यहां आई हूँ उसके लिए वहां रहना बहुत जरूरी है आरिव ब्या के घर से वो जगा नस्दीक है आप मुझे अपना एडर्स रह दीजिए जी जी जरूर टैंथ सब्दजम रोड़ हलो हलो मैं अभीर अपर, का महीं है तुम? तुम्हारी तो कोई खबर ही नही है क्या कर रहूं बिलाल के माबा को ढूणने में इतनी बज़ी हो गई की कुछ याद ही नहीं रहा सच, यह तो बहुत मुश्किल काम है मुश्किल काम है नहीं था मतलब? डॉक्टर मैंने बिलाल के माबा को डून निकाला अरे ये तो बड़ी खुशिकी बात है क्या तुमने उनसे साधी बात की जब वहाँ पहुची तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या कहूं कैसे कहूं फिर किसी तरह सिचुएशन को समाला मैंने तो क्या तुमने बिलाल के बार में कुछ भी नहीं कहा उनसे हां इशारों में बिलाल के अबू को मिलने के लिए कहा मैं अपना अड्रेस देकर आए हो मैं जीब कर आने का इनतजार है और बिलाल की मां वो शायद मुझीब की पता नहीं कुछ समझ नहीं पाई मैं क्या तुम्हें लगता है कि वो हमारी मदद कर पाएंगे पता नहीं ये तो उसे मिलने के बाद ही पता चलेगा आई ये मैं आपी का इंतजार कर रही थी तमाला ना जान ना पहचान आपका मेरा क्या वास्ता वास्ता तो बहुत कहरा है हाँ आप इसे जरूर बेख़बर है ये आप क्या कह लिए जिसी की जिन्दगी और मौत का सवाल है तो इस पर में क्या गट सकता हूं एक बच्चा जो बाप रहते हुए भी यतीम हो गया ये सब आप मुझे क्यों सुना रही है तुनिया में सब आप ही वो शक्स है जो उस मासूम की जान बचा सते है कौन मासूम किस की जान आपका अपना बच्चा जिसे आप यतीम खाने में छोड़ाय थे अपनी बद्दमी से बच्चने के लिए यह क्या बगॉस कर रहे हैं आप अपकी कद बता रही हूं देखिए मैं यहां आपसे बहुत करने के लिए नहीं आई हूँ आपका बीटा जिसे मैं पाल रहे हूं वो एक ऐसी बीमारी का शिकार हो चुका है जिसे बचाने के लिए मुझे आपके मदद चाहिए देखिए उसे बोन मैरो कैंसर है अगर आपके दूसरे बच्चे का बोन मैरो ट्रेंस्प्लान कर दिया जाए तो शायद हम उसे बचा सकते हैं देखिए मुधरमा आप सिर्फ अपना वक्त बरबाद कर रही हैं मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता देखिए मैं मैं आपसे रिक्पेस्ट करती हूँ प्लीज मेरे मेरे बिलान को बचा लीजी बस कीजिए क्या आप मेरा घर बरबाद करने आएंगे और खरबरदार आइंदा मेरे घर की तरफ आइं तो समझी जो आपने बच्चे को अतीम कर सकता है उससें क्या उमीद करें तेकिन हम यह सोच कर तो हाथ पर हाथ रहके बैठ तो नहीं सकते हैं अरे मैंने ऐसा तो नहीं कहा है तो फिर कुछ तो सोचो कि इस आत्मी को ग्रिप में लेने के लिए हमें कुछ बड़ा सुचना पड़ेगा कुछ ऐसा प्लान करना पड़ेगा कि यह खुद बखुद हार मान जाए वो आदमें बहुत जद्धी है बिलाल के लिए कुछ करना तो बहुत दूर की बात है कुछ सुनना नहीं चाहता है तो देने लोग सीधी बात नहीं समझते कि ऐसे लोगों को उनकी तरह सम्झाया जाता है मतलब मतलब बिल्कुल साफ है कि इस आदमी को रास्ते पर लाने के लिए हमें उंगली टेडी करने पड़ेगी और आपको तो शायद पता ही होगा यह निकालने के लिए उंगली टेडी करने ही पड़ती है कौने, कौने! आप यहां क्यों आई है आपके ना को हमें बदलने के लिए मतलब यह कि अगर आपने हमारी बात नहीं माली तमें मजबूरान आपकी बीवी से आपके और आपके बच्चे के रिष्टे के बारे में सब कुछ बताना पड़ेगा प्लीज प्लीज देखिए आप ऐसा कुछ म मेरी बस हीबसा ही ही जिंदेगी उजड़ जाएता है इस मेरी जिंदेगी उजार के लहाऊ प्लाप को यहां है उजारना काउन चाहताँ है हम कद अी हम कहने करना चाहते हैं बल्के आप हमें मजबूर कर रहे हैं तरज आता है उस बच्चे पर जो अपनी बाप के रहते हुए भी कितिम हो गया है बस कीजिए, बस कीजिए मैं और नहीं सुच सकता हाँ वो बच्चा मेरा है मैंने और जब उसकी मा ने शादी का इरादा किया तो उस वक्त हालात कुछ ऐसे पैदा हो गया है कि हम दो लों की शादी नहीं हो सकी इस दोरान तब बस सुन भी हामला हो चुकी की मैं डर गया इससे पहले के दुनिया वाले मेरे बच्ची को नजाई समझे मैंने उससे ही जत्री पाले गया ठीकिन इसमें उस बच्ची की क्या गलती है आज उसे आपकी जरूरत है मैं उसकी बिमारी के बारे में आपको पहले ही बता चुकी हूँ मैं समझ था लेकिन ये जानता हूँ के मेरी बीवी इस बात के लिए कभी तैयार नहीं हो जिस तरह वो आपका बेटा है ठीक उसी तरह बिलाल भी आपका बेटा है और आपकी बीवी राजी हो या ना हो इसे क्या फर्क पड़ता है आपका अपने बच्चे पर पूरा हक है देखिए आप मेरी बीवी को नहीं जाए उसे अगर बिलाल के बारे में पता चल गया तो वो जानमूचकर उस बच्चे को माड़ा आपने तो हमारे लिए सारे रास्ते बढ़ कर दिये आपको प्र उरस्ते छिल धनमा एक भी नता दिल सकता है यहाग सुनी मेरी आपक फूर आपको और रास्ते बढ़ा एक्का पार रास्ते आपकाना जो किहल आपका बढ़ा सुनीप हा ऑ असुनीप मुझीव ने तो हमें मुश्किल में डाल दिया पहले है करने के लिए राजी नहीं था और अब जो तयार हो गया तो अपनी मजबूरी को सामने लाकर रख दिया बड़ा अजीव आदमी है यहां इसके बेटे की जान पर बनाई है और वो है कि अपनी बीवी से डर रहा है लेक हमें कोई ना कोई रास्ता निकालना पड़ेगा बिलाल के पास वक्त बहुत कम है अब इर मैं क्या करूँ मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है अब हमारे पास एक ही रास्ता है अबस्ता है झाल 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 क्या हुआ हमारा मनना क्या हुआ से ओ यहाँ नहीं है हुआ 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 है आप आप लोगों की किसी से दुश्मनी है आप लोगों की किसी से दुश्मनी है इंस्पेक्टर साब नहीं आप आप लिए आप लिए है आप लोगों की कम्प्लेंट लिख लेता हुआ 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 है डंगला नंबर 27, लायाब हाउस, 10th क्रॉस रोड, ओके, देखे, कम्प्रेन तो हमने लिख ली है, आप लोग परेशाद मत हुई है, बागी हम जल्दी पता लगा लें कि ये हरकत किसकी है, थैंक यू, इस्पेक्टर साहब, क्रॉस देखे, जू, अदि बता लागी है, आप्रेंग वागी है, जू, डू, दो, दो, बता है, अँ आँ, यू, शवया, बता है, रोटुछ जा ड़ाउ यू, रोटुछ तो हम लिख भी आए, जू, आँ, रोटुछ ने, ने, रोटुछ बता एटना, इतना, मेरे मुझा, ऊधी सिरह हो लो घुट में घsed था? मुझे से घ्राइब ऑने ङुट में 아? कि ए रूब पूरा टा ऐ को आर रूखा फिल्ध में ग दो कर दोल्द समय विट्सर प्लखाई हां डो कि गरीकने का है यादला गोंडीया हुला कि लिए अगे, सोबखाई कि एपे शच्व पूरा की डूखे लिए ये भेड़ा मेरे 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 तो बैटा इतना मेरे निर्षा ये, मेरे मेरे एतना? अरे केसी माँ हो तुम? मेरे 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 तैसा तुम हो की बातों में बहला रही हो इसे भूग लगी हो दूद पिलाओ इसे तुम कुछ सुन रही हो मैं क्या किया हूं अगर बहरी और गुंगी हो तो आखे तो दी है देख नहीं रही हो बच्चा रोग जा रहा है और तुम हो की अरे यह कैसी हो रहे थे इसका दिल है या पथल हम जैसी ओरत का दिल पिघल गया आज करी की ओरते बस ऐसी होती है बच्चे बालना तो जानती ही नहीं बस मा बनने के शौक में बच्चे पैदा कर लेती है हमाए, मैं, मैं, अभीर बोल तो यूँ